नमस्कार किसान भाइयों, एग्रोटेक चैनल में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम बात करने जा रहे हैं profex के बारे में। दोस्तों, profex एक ऐसी kitnashak दवाई है जो कि हर कोई किसान भाई अपनी फसल में इल्ली तथा कीटों को प्रकोप ख़त्म करने के लिए इसका एक ना एक बार प्रयोग जरूर करता है। तो दोस्तों, आज हम करने जा रहे हैं nacal यानी कि दोस्तों Nagarjuna कंपनी की profex के बारे में। इसके अलावा भी दोस्तों एक profex super आती है जिसमें प्रोफेनोफास की जो मात्रा होती है वो चालीस प्रतिशत होती है और उसके साथ Cypermethrin होती है। लेकिन दोस्तों जो आप मेरे हाथ में ये जो दवाई देख रहे हैं ये केवल profex है और इसमें प्रोफेनोफास मात्र पचास प्रतिशत ई है। तो दोस्तों अगर आप प्रोफेनोफास मात्रा लेना चाहते हैं तो profex दवाई आपके लिए काफ़ी अच्छी दवाई हो सकती है। इसके बाद दोस्तों इसकी सबसे अच्छी खासियत ये है कि ये सस्ता और अच्छा टिकाऊ तरीका होता है इल्ली तथा कीटों को ख़त्म करने के लिए। और उसके बाद किसान भाइयों ये इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि इल्ली तथा कीटों को दोनों को एक साथ मारती है। लेकिन दोस्तों ये थोड़ी सस्ती है, सस्ती होने के साथ साथ इसका रिजल्ट थोड़े कुछ समय के लिए ही रहता है। उसके बाद किसान भाई बात आती है इसकी प्रयोग की मात्रा के बारे में कि इसका प्रयोग हमें फसल पर कितनी मात्रा में करना चाहिए। तो दोस्तों इसका प्रयोग लगभग अलग-अलग फसलों पर अलग-अलग रहता है। तो मैं एक औसत मान के हिसाब से यानी कि एक एवरेज डोज बताऊं तो इसका जो डोज है वह लगभग दो सौ से ढाई सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से इसका प्रयोग किया जाता है। लेकिन दोस्तों आप जिस भी फसल पर प्रयोग करना चाहते हैं, आप जहां से दवाई खरीद रहे हैं उनसे आप पूरी जानकारी लें, इसके प्रयोग की मात्रा के बारे में, इसका सही प्राइस आदि जानकारी लेना आपका अधिकार होता है। उसके बाद किसान भाई आप देख सकते हैं ये जो देख रहे हैं ये येलो लेवल वाली दवाई है, यानी कि दोस्तों इसका जब भी आप प्रयोग कर रहे हैं तो सावधानी बरतना आपको आवश्यक होता है। उसके बाद किसान भाई बात आती है इसके रिजल्ट टाइम की। तो दोस्तों ये जो प्रोफेनोफास जो टेक्निकल है ये काफ़ी मतलब बदबूदार होता है और वेपर विधि यानी कि एक तरीके से गैस विधि के द्वारा ये इल्ली तथा कीटों को कंट्रोल करता है। हालांकि कुछ समय के लिए इल्ली तथा कीट काफ़ी अच्छे से कंट्रोल होते हैं, लेकिन ये लॉन्ग टाइम के लिए रिजल्ट इसका नहीं रहता है। इसके अलावा कोई सी अच्छी महंगी दवाई आप प्रयोग करेंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा मतलब आपको रिजल्ट देगी। लेकिन दोस्तों इसका जो रिजल्ट है वो काफ़ी अच्छा है, एक बार में ही यह इल्ली तथा कीटों को कंट्रोल कर सकता है। उसके बाद किसान भाई बात आती है इसकी प्राइस के बारे में। तो दोस्तों आप दे, देख सकते हैं ये पाँच सौ एम एल का पैक लगभग चार सौ साठ रुपये बता रहा है, जो कि दोस्तों पाँच सौ एम एल का पैक है। तो दोस्तों अगर आपको एक लीटर का पैक चाहिए तो लगभग आठ सौ रुपये के समथिंग हमें मिल जाती है। उसके बाद किसान भाई बात आती है कि इसे हम कौन-कौन सी दवाइयों के साथ मिला सकते हैं। तो दोस्तों इसको आप लगभग सभी प्रकार की दवाइयों के साथ मिला सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपने कई बार देखा होगा कि जो घोल बनाने वाली दवाइयाँ होती है, कई, कई किसान भाई क्या करते हैं कि एक ही घोल में इसको डाल देते हैं, लेकिन दोस्तों इसको अलग से एम एल बनाकर प्रयोग करना चाहिए। अब किसान भाइयों बात आती है कि इसका प्रयोग हम कौन-कौन सी फसलों पर कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका प्रयोग आप कपास, मूंगफली, सोयाबीन, मिर्च, टमाटर, बैगन, अरहर और भी कई प्रकार की फल वर्गीय, अनाज वर्गीय और सब्जी वर्गीय फसलों पर इसका प्रयोग किया जाता है। लेकिन दोस्तों जो नाजुक फूल वाली जो फसलें होती हैं उनके ऊपर इसका फूल के टाइम पर प्रयोग करना थोड़ा सा मतलब मुश्किल भरा हो सकता है, क्योंकि दोस्तों ये जो क्योंकि दोस्तों ये जो दवाई होती है वो थोड़ी गर्मी करती है, इसके कारण हो सकता है आपकी जो फसल के फूल हैं वो ड्रॉप हो सकते हैं। तो दोस्तों इसके अलावा अगर आपकी नाजुक फूल वाली जो फसल है तो उसमें कोई सी अच्छी दवाई का प्रयोग करेंगे तो वो काफ़ी अच्छा रहता है। इस तरह किसान भाइयों मैं आपसे विदा लेता हूँ। उम्मीद करता हूँ किसान भाइयों मेरा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।